दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं best laptop under 30,000 rupees for students. और इससे पहले मैं best laptop under 25,000 rupees, 35,000 rupees, 50,000 rupees और 75,000 रुपीज़ के लिए भी वीडियोस बना चुका हूं। अगर आपको उस प्राइस रेंज में अगर laptop चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी लिंक्स देख सकते हैं। और उन्हीं वीडियोस में मुझे कमेंट में मिला है कि हमें 30,000 रुपये तक का एक अच्छा laptop चाहिए और हम स्टूडेंट्स हैं। तो आज मैंने स्पेसिफिकली स्टूडेंट्स के लिए laptop बनाया है। और स्टूडेंट्स की तीन प्रायोरिटी सबसे इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहले स्टूडेंट्स जिन्हें परफॉर्मेंस से मतलब होता है और उन्हें एक अच्छा परफॉर्मिंग laptop चाहिए गेमिंग के लिए, और बेसिकली वो कॉलेज टाइम पे बहुत गेम्स खेलते हैं, इसलिए उनको अच्छा एक प्रोसेसर चाहिए, बाकी चीज़ों में वो कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। दूसरे लोग होते हैं जिनको अच्छी रैम चाहिए, क्योंकि वो बहुत सारे एक साथ बहुत सारी एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, जैसे video editing softwares, Chrome, Android Studio या और अच्छी बाहरी एप्लीकेशंस जिन्हें यूज़ करते हैं, उनके लिए रैम बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो उनको एक अच्छे रैम वाला laptop चाहिए। और जो तीसरे लोग होते हैं उनको बैलेंस्ड laptop चाहिए। तो अगर आपको इन तीनों में से कोई एक laptop चाहिए तो आज मैं इन तीनों लैपटॉप्स के बारे में बताने वाला हूँ और तीनों ही laptop के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने वाला हूँ और आप वहाँ से जाकर ले सकते हैं, इसलिए अंत तक वीडियो ज़रूर देखें। पर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी क्वालिटी टेक्निकल वीडियोस हम रोज लेकर आते हैं और आप बेल आइकन दबाएंगे तो आपको रोज नोटिफिकेशन भी आएंगे। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के साथ में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं best परफॉर्मिंग laptop की। अगर आपको एक अच्छे परफॉर्मेंस वाला laptop चाहिए तो आपको कंसीडर करना चाहिए Lenovo का IdeaPad 330। इसमें आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो मिलता है AMD की तरफ से और इसका नाम है AMD Ryzen 5, जो कि क्वाड कोर प्रोसेसर है और इसकी बेस फ्रीक्वेंसी 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे है, जिसको आप टर्बो बूस्ट करके 3.8 गीगाहर्ट्ज़ तक बढ़ा सकते हैं। और ये नॉर्मल गेमिंग के लिए, काउंटर स्ट्राइक के लिए या कॉल ऑफ ड्यूटी के लिए काफ़ी अच्छा laptop है। अगर इसकी कुछ और स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसमें आपको 15.6 इंच की फुल HD resolution वाली फुल LED display मिलती है और काफ़ी अच्छे कलर्स मिलते हैं। तो गेमिंग के लिए डिस्प्ले भी उतनी ही इंपॉर्टेंट होती है, तो आपको डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छी इसमें मिलती है। साथ में इसमें आपको 1 TB की हार्ड डिस्क मिलती है, 4 GB RAM मिलती है DDR4 technology पे। इसमें आपको Windows 10 out of the box मिलता है। साथ में इसमें आपको एक अच्छे स्पीकर्स मिलते हैं, एंटी ग्लेयर डिस्प्ले मिलती है, काफ़ी लाइट वेट मिलता है। इसमें आपको 5 से 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है और 45 वॉट का एक अडेप्टर भी मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको ग्राफिक्स कार्ड डेडिकेटेड नहीं मिलता है, पर इसमें आपको मेमोरी कार्ड के लिए एक एक्स्ट्रा स्लॉट मिलता है जिसे आप एक्सपेंड कर सकते हैं 4 GB से 8 GB। पर आपको ये 29,990 रुपये का फ्लिपकार्ट पे पड़ता है और इसका नाम है Lenovo IdeaPad 330 और ये आता है AMD के Ryzen processor के साथ में। तो अगर आपको परफॉर्मेंस वाला laptop चाहिए तो आप इस laptop को देख सकते हैं। अगला laptop दोस्तों अब बात करते हैं उन स्टूडेंट के लिए जिनके लिए laptop में रैम और स्टोरेज टाइप एक बहुत बड़ी प्रायोरिटी है और उनको एक अच्छे रैम की और एक अच्छे स्टोरेज टाइप की ज़रूरत है। तो इसमें आता है Asus का एक laptop जिसमें आपको 8GB RAM मिलती है और 512 GB की SSD मिलती है और उसका नाम है Asus VivoBook 14। इसमें आपको स्क्रीन के साथ थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इसमें आपको 14 इंच की छोटी डिस्प्ले मिलती है, पर आपको ये फुल HD resolution पे मिलती है, पूरी LED anti glare display जिसमें काफ़ी अच्छी ब्लू लाइट फिल्टरिंग होती है और आप काफ़ी देर तक भी अगर इसे यूज़ करते हैं तो आपकी आंखों पे स्ट्रेन नहीं पड़ता। साथ में सबको आप जैसा मैंने आपको बताया इसमें 8GB RAM मिलती है DDR4 पर और 512 GB की हार्ड डिस्क मिलती है। इसमें आपको 2.7 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर मिलता है AMD की तरफ से, APU quad core, और इसको आप टर्बो बूस्ट कर सकते हैं 3.6 गीगाहर्ट्ज़ तक। इसमें आप मेमोरी एक्सपेंड कर सकते हैं, ऑब्वियसली ये 8GB RAM के साथ में आता है, इसे आप 12GB RAM तक भी एक्सपेंड कर सकते हैं। इसमें आपको कैश मेमोरी 2 MB की मिलती है और इसमें आपको out of the box Windows 10 का सपोर्ट मिलता है। सारे ज़रूरी USB ports मिलते हैं, ईथरनेट केबल मिलता है, वाईफाई मिलता है, काफ़ी लाइट वेट मिलता है, 45 वाट का एक अडेप्टर मिलता है इसे चार्ज करने के लिए। बिल्ट इन स्पीकर्स जो हैं उसके काफ़ी अच्छे हैं और Asus के स्पीकर्स मैं पर्सनली भी Asus का laptop यूज़ कर रहा हूँ और इसके स्पीकर्स काफ़ी अच्छे होते हैं और म्यूजिक के लिए काफ़ी बढ़िया साउंड आउटपुट देते हैं। तो ये है laptop 29,990 रुपये का और इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है और ये फ्लिपकार्ट पे आपको मिल जाएगा और उस प्राइस में काफ़ी अच्छा laptop है।
दोस्तों अब बात करते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्हें एक बैलेंस laptop चाहिए, और बैलेंस laptop का मतलब होता है जिसमें build quality, design, display, performance, RAM type, storage सब आपको बैलेंस्ड मिले और आपको किसी भी चीज में कोई दिक्कत ना हो। और इस लिस्ट में मैं जो laptop रखा है उसका नाम है Lenovo IdeaPad S145, जिसमें आपको i3 7th generation वाला प्रोसेसर मिलता है जो 2.3 गीगाहर्ट्ज पे क्लॉक्ड है। इसमें आपको 15.6 इंच की फुल HD resolution वाली डिस्प्ले मिलती है और इसकी सबसे अच्छी खासियत ये है कि इसकी जो बिल्ड और डिजाइन है वो काफी अच्छी और काफी अपीलिंग है। ये काफी लाइट वेट और काफी अच्छा दिखने वाला laptop है। इसमें आपको Windows 10 out of the box मिलता है, साथ में इसमें आपको डुअल स्पीकर मिलता है और अच्छी कीबोर्ड भी मिलती है। इसमें आपको 4 GB RAM मिलती है DDR4 technology पे और 1 TB की हार्ड डिस्क मिलती है। इसे फ्लिपकार्ट पे आप 29,999 रुपए में खरीद सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है खरीदने के लिए। और ये तीनों ही laptop काफी अच्छे हैं और आप इन तीनों ही laptop में से कोई भी चूज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको सब में better performance, better memory combination और बेटर डिजाइन वाली सारी खूबियां मिल जाती है। बस अब डिपेंड करता है कि आपको कौन सा ब्रांड पर्सनली पसंद है। अगर आप Lenovo लेना चाहते हैं तो आप Lenovo भी ले सकते हैं और Asus लेना चाहते हैं तो Asus भी ले सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें हमारा वीडियो अपने दोस्तों के साथ में जो laptop देख रहे हैं 30,000 रुपए के बजट में। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, क्योंकि ऐसी क्वालिटी टेक्निकल वीडियोस हम रोज लेकर आते हैं। और बने रहें अगले वीडियो के लिए। Thank you so much for watching.